हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd year में है और BA 2nd year का ये पॉलिटिकल, अ, Political Science का पेपर है, जो फर्स्ट पेपर आप देख रहे हैं। तो किसी भी छात्र का ये देखिए, आपको अपना जो भी सब्जेक्ट किसी भी यूनिवर्सिटी से है आप, तो आप सिंपली इन टॉपिक को देखिए। यदि आपके बुक में आपके गेस पेपर नोट्स जो भी आपसे तैयारी कर रहे हैं यदि वो मैच करते हैं तो आप हमारे नोट्स को, हमारे जो पीडीएफ हम आपको दे रहे हैं उसको आप सिंपली तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और करके आप अच्छे नंबर लाएंगे, ये मैं आपसे वादा करता हूं। मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि 85% प्लस मैं वादा कर रहा हूं आपको दिलाने का। और इंपोर्टेंट जो देता हूं आपको वो पढ़ के चले जाइए, एग्जाम से पहले देता हूं, कोई आपको फेल करने वाला नहीं है। आपका भाई बहन high school inter BA BSc कुछ भी कर रहा है, आप प्रॉपर तरीके से तैयारी कर सकते हैं Paper Hacker यूट्यूब चैनल से। और भी हमारे अनदर चैनल है जो आपको होम पेज पे हमारे चैनल के मिल जाएंगे, जैसे कि B.Sc Paper Hacker, BA Paper Hacker, B.Com Paper Hacker, तो आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। वहां जाके भी आपको उसके बाद BA है तो BA के वीडियो मिलेंगे, B.Sc के तो B.Sc के, B.Com के तो B.Com के वीडियो मिलेंगे, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो पहला क्वेश्चन है, मध्य युगीन राजनीतिक चिंतन का मूल सिद्धांत क्या है? बताओ। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आपको देखिए जिस प्रकार से आप पीडीएफ प्रोवाइड होगी वो इस प्रकार से होगी, सेम टू सेम। उसका आंसर आपको सिंपली नीचे दे रखा होगा और आपको बहुत ही जल्दी केवल क्वेश्चन को पढ़ना है और आंसर देना है, क्वेश्चन पढ़ना है आंसर देना है, बहुत अच्छा रहेगा। इस प्रकार से आपको पूरी पीडीएफ बनाई गई है, ठीक है, ताकि आप वो पीडीएफ देख पाए। और ये तरीके से बहुत अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ऐसा नहीं कि लास्ट में आपको आंसर की दी जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आप पहला क्वेश्चन सार्वभौमिकतावाद होगा, option number A is right है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य, मध्य, मध्ययुगीन जो राजनीतिक चिंतन है उसकी विशेषता क्या है? तो आपको उपरोक्त सभी विशेषताएं हैं, राजतंत्र की प्रधानता के बारे में, चर्च की सर्वोत्तता के बारे में और साथ ही साथ उसके सामूहिक जीवन के बारे में। ऑप्शन नंबर यहाँ डी is right रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ऐसा ही क्वेश्चन पूछता है। देखिए मध्यकाल में <clears throat> देखिए मध्यकाल में राज्य की जो सर्वोच्चता का काल कौन सा रहा है? तो आप हो गए बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ तीन तक रहा है सर्वोच्चता का काल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि दो तलवारों का सिद्धांत संबंधित किससे है? दो तलवारों का सिद्धांत जो संबंधित था वो था चर्च राज संघर्ष से था। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर पढ़ना है, बाकी कुछ और मत देखना, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोलता है मध्यकालीन राजनीतिक चिंतन की विशेषता नहीं है, तो कौन सी विशेषता नहीं है? तो आप कहेंगे प्रतिनिधित्व शासन का विरोध करना, ये मध्यकालीन राजनीतिक चिंतन का विशेषता नहीं है कि प्रतिनिधित्व का, प्रतिनिधित्व जो शासन होता है उसका विरोध करना। नेक्स्ट एक और एक यहां से टॉपिक बनना स्टार्ट हो जाता है, तो यहां मध्यकालीन जीवनी चिंतन से मोस्ट इंपोर्टेंट ये रहेंगे पांच क्वेश्चन। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि ये क्वेश्चन के साथ साथ यदि आप हमारी आप पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे तो उसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चन है यार, समझ रहे हो। हमने आपको यहाँ एक डोमो दे रखा है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में आपको आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्विनास क्या होता है, एक्विनास के बारे में देखेंगे। तो यहां देखिए बोला गया निम्न में से कौन सा मध्यकालीन विचारक है, बताइए निम्न से कौन मध्यकालीन विचारक है? तो आप कहेंगे देखिए जो एक्विनास, जिसे हम सेंट थॉमस एक्विनास बोलते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा फेमस भी है, क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। तो मध्यकालीन विचारक था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि मध्य युग का अरस्तु किसे कहा जाता है? देखिए मध्य जो युग है उसका अरस्तु किसे कहा जाता है? तो एक्विनास को बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी की ओर चलेंगे। इसका जो पूरा नाम था वो था Saint Thomas Aquinas. Next question यहाँ आपके सामने है, इसको देखेंगे। साइमर टेक्नोलॉजी ग्रंथ के लेखक कौन है? तो आप सिंपली इसको ही टिक करेंगे, एक्विनास को। Option number C is right है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्विनास निम्न में से किस विचार का प्रतिपादन किया? तो आप कहेंगे सभी का राज और चर्च के माध्यम जो समन्वय है उसके बाद उसका उन्होंने प्रतिपादन किया था, राज और चर्च के बारे में। बस इतना याद रखिए, राज और चर्च के मध्य के बारे में, बस इतना याद रखिए तो आपको बिल्कुल आ जाएगा। राज और चर्च, राज और चर्च, फटाफट लगा दोगे आप आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट थॉमस एक जो एक्विनास है उसके कौन से शासन को सबसे अच्छा माना है? तो कौन से शासन को आप कहोगे राजतंत्र को सबसे अच्छा माना है। राज और चर्च तंत्र था, उन्होंने राजतंत्र को सबसे अच्छा माना है। Is right, option number A लगा के चले आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मानता है कि कानून का स्थान ईश्वर का वध स्थल है, ठीक है, और उसकी वाणी विश्व की शांति है, तो ये कथन किसका है? तो ये भी एक्विनास का है, सेंट एक्विनास, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्विनास ने कानून को कितने भागों में बांटा? तो आप कहोगे चार भागों में बांटा है। क्वेश्चन खत्म। सात क्वेश्चन एक्विनास से मोस्ट इंपोर्टेंट थे, यहां से क्वेश्चन ऐसे बनते हैं। अब आ जाता है मैकियावली। तो मैकियावली क्या होती है, मैकियावली के बारे में जान लो। मैकियावली इटली के किस राज्य से संबंधित था? तो आप सभी कहेंगे फेलोरेस, तो फेलोरेस से संबंधित था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है द प्रिंस के लेखक कौन है? ये बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, ये क्वेश्चन आता है एकदम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठोगे तो भी आपसे पूछेगा द प्रिंस किसके, मतलब इसके राइटर कौन थे, तो आप मैकियावेली कहेंगे। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी दिया है, ऑप्शन नंबर जिसने भी बी दिया है, Machiavelli is right. Next one है मैकियावेली की सबसे महान रचना कौन सी थी? तो आपको the Prince, option number C. Next question आपसे पूछता है मैकियावेली की पुस्तक का क्या नाम है? तो आप कहेंगे द प्रिंस। मोस्ट इंपोर्टेंट है यार, ये क्वेश्चन बनता है कई टाइप से, सोचो। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न से कौन सी रचना मैकियावेली से संबंधित है? उपरोक्त सभी, ये सारे the art, art of the war ये भी है, द प्रिंस भी है, डिस्कोर्सेस भी है, ये सारे क्वेश्चन उन्हें में संबंधित है, इनसे ही बनी है। लेकिन सबसे फेमस, सबसे महत्वपूर्ण द प्रिंस, मोस्ट इंपोर्टेंट। देखिए छठा question the art of the war, art of war बोल रखा है, तो ये पुस्तक किसने लिखी है? तो मैकियावेली, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक अर्थ में राज शब्द की पहली बार प्रयोग किया गया, तो आप कहोगे मैकियावेली ने प्रयोग किया था ना, राज शब्द का पहली बार प्रयोग किया था आधुनिक बार अर्थ का, ठीक है। आधुनिक अर्थ में कह सकते हैं जो आधुनिक अर्थ में राज शब्द का जो पहली बार प्रयोग किया था वो मैकियावेली ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्य किसी नैतिकता को नहीं मान जानता, राज्य किसी नैतिकता को नहीं जानता, ये किसने कहा? ये भी मैकियावेली ने कहा, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है कि राजनीति को धर्म से किसने पृथक किया? तो आप सभी कहेंगे मैकियावेली ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म और नैतिकता के पृथक्करण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो मैकियावेली ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक और राजनीति और नैतिकता को पृथक्करण का जो समर्थन बताया वो किसने बताया? ये समर्थन किसने किया था? तो आपको मैकियावेली ने किया। राजनीति और नैतिकता की भी बात करें, धर्म नैतिकता की बात करें, नैतिकता जहां भी शब्द आ जाए तो लगा देना Machiavelli. Okay, understand. Next question यहां बोला गया है किसने कहा कि राज को लोमड़ी की तरह, राज्य है जो, सॉरी राजा को, जो एक राज्य का मतलब कोई भी राजा हो सकता है, ठीक है, तो कह रहा है किसने कहा कि राजा को लोमड़ी की तरह चालाक और शेर की तरह शक्तिशाली होना चाहिए? बताओ कि राजा को लोमड़ी की तरह चालाक हो और शेर की तरह शक्तिशाली हो, किसने कहा? अथवा कह सकते हैं, एक विकल्प और भी कह सकता है कि छल कपट को जानने के लिए राजा को लोमड़ी और भेड़ियों को डराने के लिए शेर होना चाहिए। किसने कहा ये? भेड़ियों को डराने के लिए और छल कपट को जानने के लिए लोमड़ी को होना चाहिए। तो ये किसने? मैकियावेली ने कहा था। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य अपने पिता के हत्यारे को आसानी से भूल जाता है। एक मनुष्य अपने पिता के हत्यारे को आसानी से भूल जाता है, परंतु अपनी पैतृक संपत्ति के अपहर्ता को नहीं भूलता। ये कथन किसने है? मतलब आपके किसी भी, मान लो मैं आपसे नहीं कहूंगा कि कोई भी मनुष्य है, ऐसा बहुत ज्यादा होता है कि अपने पिता की हत्या कोई कर देता है, उसको भूल जाता है, लेकिन उसकी जो संपत्ति है पिता की उसको नहीं भूलता, ये मेरी नहीं है, ये मेरे पिता की नहीं है, लेकिन पिता को भूल जाता है। तो ये कथन किसने कहा था? ये भी मैकियावेली ने कहा था, और ये बात सौ परसेंट रियल है बेटा। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। और यहां बोला गया है कि अपने युग का शिशु किसे कहा गया है? तो आपको मैकियावेली कहा गया है। अपने युग का शिशु कहा गया है मैकियावेली। कितना इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने पेश किए जा रहे हैं, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। आप Paper Hacker को जुड़े रहिए, और आपने BA paper hacker, BSc paper hacker, BCom paper hacker, MA paper hacker subscribe नहीं किया आपके भाई बहन हाई स्कूल Paper Hacker, तो आप कर लो जाके यार, करो फटाफट, ठीक है, काफी इंपोर्टेंट है। यहां देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसको देखिए एक बार। यदि प्रतिभाशाली, जो प्रतिभाशाली जो फ्लोरेंसवादी मैकियावेली पूरे पूरे अर्थ में अपने युग का शिशु था, वो किसने कहा? तो ये जो कहा था पूरे पूरे अर्थ में अपने युग का शिशु था वो मैकियावेली, ये किसने कहा था? तो आप कहेंगे किसने कहा था? डनिंग ने कहा था, डनिंग। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, डनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमने से किसने कहा कि आधुनिक राजनीति विचारधारा का जनक माना जाता है, या फिर कह सकते हैं किसे आधुनिक राजनीतिक विचारधारा का जनक माना जाता है, या फिर प्रथम आधुनिक विचारक किसे कहा जाता है, ऐसे पूछ लेगा आपसे, पूछेगा कि प्रथम विचारक किसे कहते हैं, या फिर कौन है, या फिर कौन था, या फिर इस प्रकार से कह देंगे कि आधुनिक जो राजनीतिक विचारधारा का जनक कौन था माना जाता है, या फिर है, तो आप सिंपल, या फिर आधुनिक युग का प्रथम विचारक कौन है, इस प्रकार से भी आपसे पूछ लेगा, लेकिन आधुनिक युग जरूर आएगा वहां, ठीक है। तो वहां मैकियावेली ही आप लगाएंगे, मैकियावेली आधुनिक विचारधारा बोला जाता है, राजनीतिक विचारधारा का जनक। ऑप्शन नंबर यहां कहा गया है कि मैकियावेली प्रथम आधुनिक विचारधारा का जनक था, ये किसने कहा? ये कहा था, किसने कहा था? मैक्सी ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है मैकियावेली आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक था, ये किसने कहा था? ये कहा था डब्ल्यू टी जोश ने, डब्ल्यू टी जॉन्स जिसे कहते हैं, डब्ल्यू टी जॉन्स ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि मैकियावेली अपने स्वयं का उत्कृष्टतम निचोड़ है, ये किसने कहा? तो W T James. Option number दूसरे भी दिया है, बी की ओर जाएंगे, बिल्कुल राइट है यार, बहुत अच्छे क्वेश्चन है ऐसे। और आपका लास्ट इस यूनिट का एक पॉइंट रहेगा ये वाला, जिसे कहते हैं जीन बोंदा। जीन बोंदा से रिलेटेड लास्ट यूनिट जो है, यूनिट हमारे तीन, इसमें हमने चार टॉपिक को क्लियर किया। कौन कौन से? पहले हमारा था आधुनिक, कह सकते हैं, तो देखिए अधु कह सकते हैं आधुनिक राजनीतिक चिंतन के बारे में, और उसके बाद में एटकिंसन के बारे में, और मैकियावेली के बारे में, और उसका बाद में लास्ट जो टॉपिक बचेगा इस यूनिट में वो बनेगा जीन बोंदा। जीन बोंदा के बाद में हम यूनिट नंबर थ्री को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, पहले इसको देख लेते हैं एक बार। यहां देखिए जीन बोंदा होता क्या है, तो यहां बोला गया है, यहां ध्यान से देखेंगे, यहां संप्रभुता का विधिवाद विश्लेषण सर्वप्रथम किसने किया? तो आप कहोगे बोंदा ने किया। संप्रभुता नागरिकों और प्रजाजनों पर वह सर्वोत्तम शक्ति है, ये किस पर कानून का कोई बंधन नहीं होता, ये किसने कहा? तो ये बोंदा ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलिए, यहां कह रहा है बोंदा के किस प्रकार की शासन व्यवस्था को सबसे अच्छा मानता है? तो देखिए बोंदा किस प्रकार किस प्रकार की शासन जो व्यवस्था है उसको सबसे अच्छा मानता है बोंदा, तो बोंदा कह सकते हैं, ठीक है, जीन बोंदा जिसे कहते हैं, तो वह राजतंत्र को सबसे अच्छा मानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिक का वह स्वतंत्र व्यक्ति है, नागरिक वह स्वतंत्र व्यक्ति है जो दूसरे की संप्रभु शक्ति का या शक्ति के अधीन है, वो किसने कहा? देखिए नागरिक वह स्वतंत्र व्यक्ति है जो दूसरे की संप्रभु शक्ति के अधीन है, ये किसने कहा? तो आप कहेंगे बोंदा ने कहा। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे सभी लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रांति। मैं सबसे पहले बोलता हूं क्वेश्चन को पढ़ा करो, आंसर पढ़ा करो, फालतू कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं नोट्स इस प्रकार से ही देता हूं आपको, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रांति। देखिए क्रांति तभी होती है जब राज्य के प्रभावता का स्थान परिवर्तन हो जाता है, तो ये किसने कहा? ये भी बोंदा ने कहा। अब ये यूनिट आप देखेंगे थॉमस थॉमस हॉब्स, ये जो है थॉमसन हॉब्स, इसको हम यूनिट नंबर थ्री में देखेंगे।
यूनिट नंबर थ्री में देखेंगे बेटा इसको, तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप वहां जाके प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां भी आप वीडियो को देख पाएंगे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे। थैंक यू, लव यू, जय हिंद दोस्तों।